नमस्कार आप देख रहे हैं HBR News बहदराबाद में दो समुदाइक के बीच हुव विवाद के सम्मध में भी मार्मी प्रदेश अध्यक्ष उत्राखंड महकसी में स्स्पी हरिद्वार को ग्यापन सपा है और इसी के साथ जल्द से जल्द कारवाई की मांग भी की है थाना शेत्र बहादराबाद के गाओ अत्मलपूर बोगला में कुछ दिन पहले दो समुदाइक के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया था जिसने सांप्रदाइक जगड़े का रूप ले लिया था स्सपी हरिद्वार सहीद हरिद्वार पुलिस के अन्याला अधिकारियों तुरंत मामने को संग्यान में लेते हुए पूरी गाओ में भारी पुलिस बलतैनात किया और हरिद्वार पुलिस प्रशासन की सूजबूजी से एक बड़ा सांप्रदाइक जगड़ा होने से रुख गया जिसका पूर अश्रे हरिद्वार पुलिस को दिया जाना गलत नहीं होगा इसी प्रेकरण में काफी लोगों को कमभीर चोटी भी आई थी उसी को लेकर भीम आर्मी प्रदेश अध्यक्ष उत्राखंड महक सिंग ने SSP को ग्यापन दिया वही महक सिंग प्रदेश अध्यक्ष अभीम आर्मी का कहना है कि हमने अत्मलपूर बॉगला में कुछ दिन पहले हुए विवात को लेकर SSP को लिखित ग्यापन दिया है और दोश्यों के खिलाफ कारवाई की मांकी है वही महक सिंग ने अन्य संगठन, शिव सेना और बजरंग दल पर सीधा निशाना साधते हुए कहा कि दोनों पार्टियों ने दोश्यों के साथ मिलकर इस छोटे से जगड को हिंदू-मुस्लिम यानि सामप्रदाई जगडा बनाने का काम किया है वही महक सिंग का कहना है कि SSP हरिद्वान ने ग्यापल ले लिया है और जल्द ही इस पर कारवाई करने हेतू आश्वासन दिया है बीरो रिपोर्ट, HBN News सब्सक्राज निर्थन के लोग मैं पूरी तरह से नाम ही ले देता हूं जिस तरह से आर असा और बजर्गडल के लोग उनौन ने उस मामले में जाकर पूरी तरह से मामले को हिंदू मुस्लिम बनाने का काम किया हमारा का schö लिए हैं और पहुंचकर इस मामले को शंग्यान में लिया तो आज जब उसमें मुकदमा दर्ज थाना छेतर बाहदराबाद में नहीं हो पाया तो आज हम स्पी ओपिस पहुंचे हैं स्पी साथ से मिनने के लिए और लिखित में हमने आज स्पी साहब को एक अप्लिकेशन दी है उस अप्लिकेशन के आधार पर हमने स्पी साब से मांग कि है कि जिस परकार से थाना छेतर बाहदराबाद बॉंगला में यह मामला हुआ है इस मामले को इसकी जाच करते हैं निश्पक से कारवाई इसमें करें जो लोग इसमें दोसी हैं जिन लोगों ने वहाँ पर आग जनी की जिन लोगों ने वहाँ पर तोड़ फोड की गाडियों में आग लगाई उन लोगों पर ततकाल पर भाहँ से कारवाई करते हैं उने कि पूरी तरह से इसमें आपकी मदद की जाएगी आज भीमार्वी भारत एक्ता मिशन के कुछ सीमित संख्या में लोग यहां पर पहुंचे हैं क्योंकि करोना काल चल रहा है हम पूरी तरह से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते वे आज यहां पर जिले के कुछ पदाधीकारी और प्रदेश के पदाधीकारी पहुंचे हैं तो आस्वास जीते स्सपी साहीं के दुवारा किया गया है कि इसमें तत्काल प्रभाव से कारवाई की जाएगी जाच क्यादा एक तका का राज चलेगा हिंदू-मुसलिम साथ चलेगा मुश्किल इस राह में मुस्कान नहीं छोड़ूँगी उचाई की चाह में स्वाभिमान नहीं छोड़ूँगी महुआ विधान सभा शेत्र के दोनों प्रखंड के अल्तरगत विभिन पंचायतों में पिछले तीन सालों से मेडिकल केम्प लगा कर लोगों की सेवा मित्तपर कोरोना जैसे महामारी को आई हुए पाँच महिने हो गए जब शहर के सारे डॉक्टर और हॉस्पिटल बंध है लेकिन इन्होंने इस सेंकट के घड़ी में भी लोगों की सेवा मिलनागी हुए है अपने अस्पताल के माध्यम से पिछले पाँच महिनों से कोरोना वाइरस जैसे खतरनाग बिमारी से बचने के लिए लोगों के बीच साबुन, मास का वित्रन और लोगों के बीच घुम घुम कर इस बिमारी की खिलाप सजग रहने की सला दी महुआ विधान सभा शेत्र में मेडिकल कैप के दोरान फ्री दवा का वित्रन क्यों करी विचार ठीक तो है नितिश कुमार डॉक्टर आस्मा परवीन प्रदेश महासचीव जदियू बिहार श्यभावी विधायक प्रत्याशी महुआ विधान सभा 126 संस्थान मिशा क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड जोहरी बाजार हाजिपूर वैशाली